हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो SSC कोचिंग सेंटर दोस्तों, आज की इस वीडियो हम बात करेंगे ये रिजिनिंग के एक टॉपिक की, मिसिंग नंबर की मिसिंग नंबर के एक टॉपिक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है यदि आपको भी मिसिंग नंबर में प्रॉब्लम है तो इस वीडियो पन तक देखते रहे है यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों में शेर करें और हमारे चैनल SSC कोचिंग सेंटर लोग सबस्क्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरू दबाएं ताकि हमारे हर नई वीडियो के अपनेट आपको मिलती रहे है तो पहला कोच्शन या पर स्क्रीन पर लिखा हुआ है दोस्तों फाइंड मिसिंग नंबर ये कोच्शन लिखा हुआ है ये 3 into 3 box है 1,2,3, ये 3, 1,2,3, ये 3 मतलग इस तरह से लिखी हो संक्या उसे स्तंब बोलते है और इस तरह से लिखी हो उसे column बोलते है तो सबसे पहले में इसका concept समझाऊँगा चोटा सा concept है दोस्तों जब 3 into 3 दे रखा हो या फिर आपका हो सकता है 4 into 3 या फिर हो सकता है आपका 3 into 4 ये column आपका कैसा भी हो सकता है ऐसे 4 खाने हो सकते हैं ऐसे 3 खाने हो सकते हैं ऐसे 3 खाने हो ऐसे 4 खाने भी हो सकते हैं तो कैसा भी question हो आपका आप इसी तरीके से solve कीजिएगा जो मैं आपको तरीका बता रहा हूं जो relation इस तरीके से बनेगा वही relation आपका ऐसे बनेगा जो relation आपका ऐसे बन रहा है वही relation आपको ऐसे बनाना है और वही relation आपको ऐसे बनाना है जो relation आपका ऐसे बन रहा है वही relation आपको ऐसे बनाएंगे और वही relation आप ऐसे बनाएंगे मतलब आपका relation इस तरह से नहीं बनेगा missing number में इस तरह से आप cross बनाएंगे तो नहीं बनेगा इसी तरह से हम करेंगे आपको इसमें multiply करना पड़ सकता है multiply होगा minus, square, cube कुछ भी हो सकता है दोस्तों divide भी हो सकता है तब जाकर आपका answer आएगा इस तरह के question को कैसे solve करेंगे दोस्तों पहला question देख लेते हैं यह दे रखा है 6, 8, 12 7, 9, 14, 85, 14, 15 यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों तो यदि हम ऐसे बनाएंगे तो इसमें क्या answer आएगा 6 और 8 को अगर हम जोड भी देते हैं plus कर दें तो 12 नहीं आएगा 6 हो जाएगा 7 का square करूँगा तो 49 हो जाएगा अब हम इसे add कर देंगे तो 6 और 9 15 हो जाएगा 15 का 5, 1 carry का इसके उपर 1 और 3, 4 और 4, 8 हो जाएगा तो आपको क्या मिल गया 85, मतलब इसमें जो relation बनना है वही relation आप हम इसमें बनाएंगे तो यहाँ दे रखा आपका 8, 8 का square करेंगे तो 64 होता है 9 का square किया 81, अब इनको add करेंगे तो 5, 6, 8 14 तो आपका यह भी relation बन गया इनका square किया इनका square किया, एड किया दोनों को 85 मिल गया, 8 का square किया 9 का square किया, दोनों को add किया 145 मिल गया, वही इसमें करेंगे, इसका स्कॉर करेंगे, इसका स्कॉर करेंगे, दोनों को एड़ करेंगे, तो हमें यहाँ पर वही संख्या, मिल जाएगी, तो 12 का स्कॉर होता है, 144, 14 का स्कॉर होता है, 196, अब दोनों को एड़ करना है, इन दोनों को एड़ किया, 0, 1 के रिक वही रिलेशन इसमें बनेगा वही रिलेशन इसमें बनेगा अलग अलग नहीं होगा हम इसमें स्क्वार करके चल रहे हैं तो इसमें भी स्क्वार करना होगा वही स्क्वार इसमें करना होगा अगर इस तरह से करेंगे तो वही इसमें बनेगा वही इसमें बनेगा तो अगला वही ऐसे बनेगा तब ही हमारा आंसर आएगा तो इसमें मैं आपको डिरेक्ट करके बताता हूं कैसे होगा यहादी हम 24 को एड़ करेंगे इसमें और तब यहाँ पर करेंगे तो नहीं आएगा आंसर इसको इसमें आड़ करेंगे तो इसमें भी नहीं आएगा यहादी हम ऐसे करके देखते हैं तब कैसे आएगा 24 दे रखा है जानकि एक दो तीन इस तरह से मैं आपको प्लस करके दिखाऊंगा प्लस भी कर सकते हैं माइनस कर सकते हैं डिवाइट कर सकते हैं मल्टिप्लाई कर सकते हैं स्क्वाइर भी कर सकते हैं जैसे हमने पहले कोश्चन में देखा स् जो इसमें होगा वही समें स्में होगा तो मैं इन सब को आपने add किया, तब भी आपको क्या मिला, 38, तो हमें यहाँ पर इनको add करने के बाद, 38 ही मिलना चाहिए, तो हमें यहाँ पर कितना add करना पड़ेगा, वो देखेंगे, तो 19 plus 18, अब 19 और 18 को plus किया, तो 37 होता है, इसका मतलब हमें यहाँ पर 1 add करना पड़ेगा, इसमें directly add किया है, तो ऐसे कीजिए, ऐसे कीजिए, ऐसे कीजिए, और या फिर ऐसे कीजिए, ऐसे, ऐसे तब आपकान सराएगा, क्रॉस नहीं करना है दोस्तों, क्रॉस नहीं चलेगा इसमें, next question देखते हैं, next question है, दोस्तों इस question को देखें, इसमें भी 3 to 3 का block है, एक दो 3 इसमें यदि देखें, तो question mark पहले ही दे रखा है, यहाँ पर क्या आएगा, यदि आपको आता है दोस्तों, तो यह question आपने अभी तक solve कर दिया होगा, बहुत ही easy question है, इसमें तो multiply और square करने की जरूरत भी नहीं है, आपने कर दिया होगा, यह नहीं आता तो मैं बता रहा ह यहाँ पर 4 दे रखा है, यहाँ पर 8 दे रखा है, यहाँ पर 16, 4 का double होता है दोस्तों, 8, 8 का double होता है 16, मतलब 2 का multiply हो रहा है, 4 का multiply 2 में करेंगे तो 8 मिल जाएगा, 8 का multiply 2 में करेंगे तो 16 मिल जाएगा, ऐसे इसमें करेंगे दोस्तों, 32 का multiply 2 में करेंगे तो 64 मिल जाएग वैसे ही यहाँ पर करेंगे दोस्तों यहाँ पर कौन सी संग्या का multiply 2 से करेंगे जो 512 मिल जाएगा तो यह option दे रखेंगे हैं दोस्तों 256 इसका answer है 256 इसका answer है 256 का multiply यह आप 2 में करेंगे तो 512 मिल जाएगा 266 का double कितना होता है 512 और 512 का double 1024 इसका answer हो गया दोस्तों next question देखते हैं, next question देखते हैं दोस्तों, इस question के ज़िए हम बात करें, तो इसमें 4 into 3 का box दे रखा है हमारा, इधर 4 हैं और ये 3 हैं, तो 4 into 3 का box दे रखा है, जो relation इसमें बनेगा, वही इसमें बनेगा, वही इसमें बनेगा, यदि ऐसे नहीं बन रहा है, तो ऐसे बनेगा, इसमें इसमें चारों में सेम बनेगा इसके हम बात करें तो यह 4 इंटू 3 का बॉक्स है हमारा यह 4 है और यह 3 है तो 4 इंटू 3 का बॉक्स है तो इस question को करेंगे कैसे देख लीजिए दोस्तों यह 4 option दे रखें इसके और यह question आपका CHSL exam tier 1 में आया हुआ है 2016 में तो बहुत important question है इस question को करेंगे दोस्तों आप इसका multiply 6 का फोर से करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा छेचोक 24 मिल जाएगा दोस्तों चेचोक 24 हो गया अथ 3 का multiply 8 से करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा 24 मिल जाएगा तो सेम मिल रहा है दोस्तों मतलब आपका जो relation बन रहा है बिल तीन से multiply एक digit छोड़के दूसरे से किया तो 24 मिल गया मतलब बरावर मिल रहा है अब इसका करेंगे दोस्तों इसका इस वारी से करेंगे एक digit छोड़के अठारतिया कितना होता है चववन अठारति चववन होता है दोस्तों यह हमने चववन लिख लिया अब दो का multiply किस से करे करेंगे 27 से दो का multiply 27 से करेंगे एक digit छोड़के तो 27 दूनी कितना होता है यह भी चववन होता है मतलब है लिख सेन हमारा बिल्कुल सही चल रहा है दोस्तों यह भी सेम था और यह भी सेम है अब इनमें भी हम वही करेंगे मतलब 15 का multiply करेंगे चुरे इसमें बनेगा वही हम हमारे इसके बरावर आना चाहिए तो 5 का multiply 9 में कर लेते हैं पहले 95 45 होता है मतलब इन दोनों का multiply करने के बाद भी 45 ही आना चाहिए तो 15 का multiply कितने से किया जाए जो 45 आएगा तो 15 का multiply यह हम 3 से करेंगे तो 45 आता है इसका मतलब option number C हमारा सही आंसर है 15 का multiply यहां पर 3 से करेंगे तो 45 आएगा तो इस question मार की जगे हम पर कितना आएगा दोस्तों तीन आएगा यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल स्सी कोचिंग सेंटर को सब्स्राइब परनें दोस्तों धन्यावाब